आज खरगोन के राधा किशन नाम के भांजे की एक और बिल्कुल अलग तस्वीर आप लोगों के सामने लेकर आया हूं। अगर सुनना चाहते हैं इस पर कुछ खास तो यहाँ रुक सकते हैं आप। नमस्ते, मेरा नाम विवान है और आप लोगों का विवान अपने उसी अंदाज में एक और ऐसी तस्वीर लेकर आया है जो बिल्कुल अलग है और उस पर आप लोगों को सौ प्रतिशत सोचने, समझने और विचार करने का मौका मिलेगा। इन दिनों मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बूथ विस्तारक अभियान दो पॉइंट ज़ीरो चलाया जा रहा है। इसी कड़ी में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान बीते दो तीन दिन पहले खरगोन के बिस्टान पहुंचे हुए थे। वहां के एक विधानसभा में कार्यक्रम था इस अभियान से जुड़ा हुआ। इसी दौरान सीएम शिवराज के पास भांजे राधा कृष्ण राजा राम पंडित आते हैं। नाइन्थ क्लास में पढ़ने वाले राजा राम सीएम शिवराज के पास जाते हैं और अपनी हाथ से बनाए स्केच को उन्हें उपहार स्वरूप देते हैं। इस उपहार को देखकर मामा शिवराज खूब खुश होते हैं, उनकी तारीफ करते हैं, सराहना करते हैं और ऑन स्पॉट ये कहते हैं कि मैं इस उपहार को लेकर के ट्वीट करूंगा। यही नहीं, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने जहां एक तरफ ट्विटर पर बाकायदा मिले उपहार की फोटो डाली, अपने भांजे की तारीफ की, तो वहीं दूसरी तरफ मैं आपको ये बता दूं कि अब वो तस्वीर, ड्राइंग, इसकी चर्चा हो रही है। जैसे ही ये तस्वीर मुझ तक पहुंची, मैंने इस पूरे मामले की जानकारी इकट्ठा की। खरगोन के बिस्टान में बातचीत की, उनके बड़े भाई से बात हुई और पता चला कि राजा राम पंडित बहुत अच्छे से सुन नहीं सकते और बोल भी नहीं सकते, मगर समझ सकते हैं। जी हाँ, सुनिए क्या कह रहे हैं वो।
पिछले दिनों खरगोन जिले के बिस्टान में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी आए थे। आपने उनको हाथ से बना हुआ स्केच भेंट किया था।
हाँ, मैंने बड़ी मेहनत कर उनका स्केच पेंटिंग बनाकर भेज दिया था।
आपके द्वारा शिवराज सिंह जी का ही पेंटिंग क्यों बनाया गया,
मैं जितना भी समाज सुधार यहाँ सके के काम कर उसके वाल उसके वालों महान पुरुष होते हैं, उनकी पेंटिंग बनाने की मुझे शौक है और अपने प्रदेश के सी एम शिवराज सिंह चौहान भी प्रदेश के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं।
इसलिए आपने उनका पेंटिंग तैयार किया है।
हाँ।
सुन लिया आप लोगों ने सब कुछ? अगर नहीं सुना तो एक बार फिर से रिपीट करवा रहा हूं, सुनिए।
पिछले दिनों खरगोन जिले के बिस्टान में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी आए थे। आपने उनको हाथ से बना हुआ स्केच भेंट किया था।
हाँ, मैंने बड़ी मेहनत कर उनका स्केच पेंटिंग बनाकर भेज दिया था।
आपके द्वारा शिवराज सिंह जी का ही पेंटिंग क्यों बनाया गया है?
मैं जितना भी समाज सुधार यहाँ सके के काम का उसके वाल उसके वालों महान पुरुष होते हैं, उनकी पेंटिंग बनाने की मुझे शौक है और अपने प्रदेश के सी एम शिवराज सिंह चौहान भी प्रदेश के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं।
इसलिए आपने उनका पेंटिंग तैयार किया है।
हाँ।
छोटी सी उम्र में अपने हाथ से मध्य प्रदेश के मुखिया की तस्वीर बनाकर जिस तरीके से पूरे उत्साह के साथ राजाराम ने मामा शिवराज को दिया, इसकी खूब तारीफ हो रही है। यही नहीं, जहां एक तरफ वो बहुत अच्छे से सुन नहीं सकते, बोल नहीं सकते, मगर समझ सकते हैं, इसका उन्होंने उदाहरण दिया है। video में जैसा कि आपने सुना होगा, उन्होंने साफ कहा कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इतनी मेहनत करते हैं और इसको लेकर के ही मैंने ये तस्वीर बनाई है। कई बार हम कई मामलों को राजनीति और सियासत से जोड़ कर देखते हैं, लेकिन मैं कई ऐसी तस्वीरें बीते कुछ दिनों से लगातार पंजाब केसरी पर सिर्फ आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूं, जिसे आप एक दूसरे नज़रिए से देखें और इस बात को समझने का प्रयास करें कि किसी के कला का प्रदर्शन किस तरीके से किया जा सकता है, किसी का उत्साहवर्धन किस तरीके से किया जा सकता है और अगर वो आगे जीवन में कुछ अच्छा करना चाहे तो इसके लिए उसे कैसे आगे बढ़ाया जाए, उसका कैसे उत्साहवर्धन किया जाए। इस पूरी कहानी से इसे साफ समझा जा सकता है। खैर, राजाराम पंडित एक बहुत अच्छे स्केच आर्टिस्ट बनना चाहते हैं भविष्य में। मेरी खूब सारी शुभकामनाएं हैं उनके साथ। वो इसी उत्साह के साथ एक से एक तस्वीरें बनाते रहें अपने हाथों से और एक दिन विश्व भर के बहुत बड़े स्केच आर्टिस्ट में से एक उनका भी नाम हो। इस तरीके की तस्वीरें लगातार आप लोगों तक लाता रहूंगा और आप लोगों को भी इसके लिए हमारे साथ बने रहना होगा, बिल्कुल ऐसे ही। भोपाल से पंजाब केसरी के लिए मैं आप सबका विवान।